एग्ज़ाम की प्रिपरेशन तो बहुत ही तेज़ी और बहुत ही अच्छे तरीके से स्टूडेंट्स कर रहे हैं फॉर Sainik School 2024 एग्जामिनेशन, लेकिन आपसे भी ज़्यादा स्पीड में है अभी एनटीए, जो कि हमारी कंडक्टिंग बॉडी है, जिसने एक के बाद एक कई बड़े और मेजर अपडेट रखे हैं स्टूडेंट्स के सामने for your exam, for your admit card. तो आज हम इस video में इसी सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे कि आपका एग्ज़ाम डेट क्या है, क्या इसमें कुछ फेरबदल हुए हैं। यस, एनटीए ने इसमें कुछ चेंजेस किए हैं आपके एग्ज़ाम डेट्स में, जो कि आपको जो पहले था वो बाद में शिफ्ट कर दिया गया है, और आपका admit card आ गया है, और अगर आ गया है तो आपको कहाँ से आपका admit card download करना है और आपको आपके एग्ज़ाम सेंटर में आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स और क्या-क्या चीज़ों के साथ जाना है जिससे कि आपको एग्ज़ाम देने के वक्त कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो। और हम ये भी जानेंगे कि क्या एडवांस exam city list आ गई है, क्योंकि इस पे लेके बहुत सारे बच्चों के मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे और आप बहुत सारे आर्टिकल्स भी देख रहे थे इस पे। तो इन सभी एस्पेक्ट्स को हम आज कवर करने वाले हैं वीडियो में, तो बिना देर किए let's begin to our video. तो सबसे पहले अगर हम बात करें आपके एग्ज़ाम डेट्स की, तो जो एज पर our brochure, जो हमें एप्लीकेशन भरते टाइम ब्रोचर दिखा था, उसमें आपकी एग्ज़ाम डेट 21 जनवरी 2024, मैंने इसके लिए एक वीडियो भी बनाया था कि जब आपका एप्लीकेशन फॉर्म निकला तो इसमें आपको चेंजेस कर दिए गए हैं एनटीए के द्वारा। बिकॉज आई थिंक ये इसलिए हुआ क्योंकि जो एप्लीकेशन की डेट थी वो भी एक्सटेंड की गई थी, तो इसलिए एग्ज़ाम की डेट में भी आप एक एक्सटेंशन देख रहे हैं। इसको लेके एक प्रॉपर नोटिफिकेशन एनटीए ने रिलीज़ किया है, आप अपने स्क्रीन पे भी इस नोटिफिकेशन को देख रहे होंगे। इसमें एनटीए ने डायरेक्ट कहा है कि आपका 21 जनवरी का एग्ज़ाम रीशेड्यूल होकर 28 28 जनवरी 2024 को कर दिया गया है। आप इस नोटिस को नीचे डिस्क्रिप्शन से भी ले सकते हैं और ये Official Website A I double S W dot N T A online dot in, जिस पे आपने अपना एप्लीकेशन भरा था, उसमें अवेलेबल है। तो आपको एक हफ्ते का एक्सटेंशन और मिल गया है आपके एग्ज़ाम में, तो आप उसके अकॉर्डिंग अपने प्रिपरेशन करें, कहीं 21 जनवरी को ही आप सेंटर पे ना चले जाएं। तो ये एक पहली चीज़ जो कि एक बड़ा बदलाव था। दूसरे अगर हम टॉपिक पे आए, जो कि है आपको एग्ज़ाम सिटी लिस्ट, जो कि आपको तकरीबन admit card से पहले रिलीज़ की जाती है कि आपको पता चल जाए कि किस स्टेट किस सिटी में मेरा एग्ज़ाम सेंटर है। उस लिस्ट में आपको कहीं भी ये नहीं बताया जाता कि आपका सेंटर कहाँ पे है, बस सिर्फ ये बताया जाता है कि आपका एग्ज़ाम जो सेंटर है वो किस शहर में पड़ने वाला है। तो क्या ये रिलीज़ हो चुकी है? तो बिल्कुल नहीं, ये सब एक रूमर्स चल रहे हैं आर्टिकल्स में आपको तकरीबन ये रिलीज़ होने में इसको तकरीबन एक दो हफ्ते का और टाइम लगेगा। और इसके लिए आपको कोई भी नोटिफिकेशन आप ऑल इंडिया Sainik School के Official Website से ले सकते हैं और अगर ये रिलीज होगा तो मैं भी आपको इसकी नोटिफिकेशन दे दूंगा। अब हम आते हैं हमारे admit card के ऊपर। तो बहुत सारे बच्चों के मेरे पास ये कमेंट्स आ रहे थे कि admit card release हो चुका है, हम कहाँ से उस admit card को download करें, कैसे download करें। तो इन सब चीज़ों को लेके भी मैं आपके सभी डाउट्स क्लियर कर देता हूं। तो first of all, admit card अभी रिलीज नहीं हुआ है। Admit card is not released by National Testing Agency. ये जितने भी आप लिंक्स देख रहे हैं कि admit card release हो गया है, और ये आपको पिछले ईयर के admit card download पोर्टल पे ले जाते हैं या फिर मिसलीडिंग क्लिक बेट लिंक्स हैं, तो आपको इसकी वरी नहीं करनी है। admit card अगर मैं आपको दिखाऊं तो हम चले जाते हैं इसके लिए एनटीए की Official Website, जहां पे आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था। तो यहाँ पे आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि क्लियरली कोई मेंशन नहीं है admit card का, बस डेट एक्सटेंशन की आप देख रहे हैं नोटिस, जो कि आपको नोटिस बोर्ड में है, ना ही एक्टिविटी में, और कहीं पे भी admit card release नहीं हुआ है। अगर ये रिलीज़ हुआ होता तो आप जानते हैं कि मैं इसके लिए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन दे देता हूं, because here आपको ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो मैंने इसके लिए कांटेक्ट किया एनटीए के हेल्प डेस्क से कि कब आपका एप्लीकेशन तो आपने भर दिया, लेकिन कब आपका admit card निकलेगा। तो उन्होंने ईमेल में रिप्लाई करते हुए मुझे बताया कि आपका admit card second of Jan यानी जनवरी के दूसरे हफ्ते में रिलीज़ होने के चांसेस और प्रोबेबिलिटी हैं। बट बट मुझे लगता है कि आपका admit card दूसरे हफ्ते में नहीं जारी होगा, क्योंकि मैंने पिछले ईयर के एंड्स को जब एनालाइज किया तो मुझे ये बात क्लियर दिखी कि आपका admit card तकरीबन एक हफ्ते पहले रिलीज़ होता है। एनटीए इस मामले में थोड़ी सी फेरबदल कर देता है डेट्स में। तो आपका admit card तकरीबन 16 से लेकर 20 जनवरी 20 जनवरी के आसपास आपका admit card आ जाएगा आपके पोर्टल्स पे, और उसको लेके भी मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा। इसको लेके आपको कोई चिंता नहीं करनी है। You should focus on your studies. तो अब हम आते हैं अगर आपका admit card आपको download कहाँ से करना है, इसके लिए भी क्या प्रोसीजर है, तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो आपको आपका admit card download करने के लिए आपको एनटीए की Official Website exams dot N T A dot A C dot in, इस वेबसाइट को आप ध्यान में रखें। आपको आपके admit card के लिए इसी वेबसाइट पे जाना है, अदरवाइज बच्चे दूसरे वेबसाइट्स पे जाके अपना admit card फाइंड करने के प्रयास कर रहे हैं और उनको जब नहीं मिलता है तो वो परेशान हो जाते हैं। लेकिन आप इस वेबसाइट पे जाइए, ये Official Website है, नीचे मैं आपको इसका लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो जब हम इस वेबसाइट पे जाते हैं तो आप क्लियरली देख सकते हैं ना न्यूज़ लेटर सेक्शन में, ना प्रेस रिलीज सेक्शन में, ना एक्टिविटी सेक्शन में अभी कहीं admit card का लिंक एक्टिव नहीं हुआ है। तो कोई चिंता करने की बात नहीं है, जब आपका admit card का लिंक एक्टिव होगा यहाँ पे आपको उसका एक अलग से सेक्शन दिख जाएगा जहाँ पे आपको बस दो चीज़ें, सिंपली कोई और डिटेल्स नहीं, सिर्फ दो चीज़ें एंटर करके आपको आपका admit card मिल जाएगा। वो दो चीज़ें में पहला आपका होगा एप्लीकेशन नंबर, जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा होगा तो आपको एप्लीकेशन नंबर मिला होगा, और दूसरा होगा आपका पासवर्ड। जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे होंगे तो आपसे एक पासवर्ड पूछा गया होगा, अल्फा न्यूमेरिक पासवर्ड होता है वो, वो पासवर्ड डाल के आप अपना admit card बड़ी ही आसानी से download कर लेंगे। सो नथिंग टू वरी, इसमें आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। You will get proper notification from NTA, और अगर एनटीए से कोई देरी होती तो मैं यहाँ आपके लिए अवेलेबल हूँ। अब आप इस video में इतनी देर तक रुक गए हैं, आपने सभी इन्फॉर्मेशन ले ली है, तो आपके लिए एक स्पेशल अनाउंसमेंट है कि आपके प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए मैंने आपके लिए प्रीवियस ईयर के, because exam previous year question demand करते हैं, तो प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चंस आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप अपनी प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए, जिससे कि आपका स्कोर इंक्रीज होने के 100 आउट ऑफ 100% चांस होते हैं। बिकॉज कुछ क्वेश्चन, सिमिलर क्वेश्चन कुछ प्रीवियस ईयर के आपके करंट पेपर में भी आ जाते हैं। So do that to increase your score in your examination. तो इस video में मैंने इन सभी टॉपिक को कवर करने की कोशिश की, आपके admit card, exam city और आपके न्यू एग्जाम डेट्स को लेके। मैं उम्मीद करता हूं कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। कोई भी टॉपिक के लिए, कोई भी डाउट्स के लिए आप फ्री हैं कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछने के लिए। मैं आपके डाउट्स को सॉल्व करने के लिए एक सेपरेट video या फिर आपके कमेंट्स को रिप्लाई भी कर दूंगा। आप अपनी एग्जाम प्रिपरेशन पे फोकस रहें, आप अपने कॉन्सेप्ट्स को अच्छे तरीके से पढ़ें, ये मेरी एडवाइस। हम मिलेंगे एक और नए video में एक और नए कमाल के नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए and don't forget to keep watching your channel RJ Mathematics.